नमस्कार दोस्तों अगर आप भी अपने income tax refund का वेट कर रहे हो तो कुछ चीजे हैं जो आप लोगों को समझना जरूरी है क्योंकि income tax refund को लेकर के बहुत सारे frauds भी चल रहे हैं online और आप लोगों के बहुत सारे data को भी leak किया जा रहा है मैं आपको बता दू कि अगर आपने income tax return file किया हुआ है तो आप लोगों को income tax refund मिलता है अगर आप लोगों कोई TDS वगेरा कटा है यानि कि government या फिर income tax department की तरप से जो भी tax आप लोगों को काटा गया है वो refund के रूप में वापस कर दिया जाता है किन condition में मिलता है आप लोगों को इसका पता करना है और उन्हीं लोगों को tax refund आप लोगों की government बेशती है या फिर income tax department बेशती है समझे जैसे कि मालीजी कि आपकी salary पर TDS कटा हुआ है और वो TDS एक लाग रुपर तक का कटा हुआ है जिसमें से अगर आप लोग अपनी पूरी income मिलाते हो और उस पर tax देखते हो और पूरी tax lab में आप लोगों को मालोग 50,000 रुपए का tax भरना है तो वो जो आप लोगों क attached खाते में भेज देगा अब यहाँ पर किस तरही किसे fraud किये जा रहे हैं आप लोगों के पास ऐसे बहुत सारे flashy messages जा रहे हैं जिसमें यह बताया जा रहा है कि आप इस link के थ्रू जाईए और अपने detail bank account details वगरा भरिये जिससे कि आप लोगों को income tax department आप लोगों के account में आ आपके account में credit कर देती है उससे pre messages आपको कभी नहीं भेजती है जब तक वो आप लोगों के account में वो चीजे credit कर देती है या फिर नहीं अगर आप लोगों को पता करना है कि आप लोगों का refund का status क्या है अभी आप लोगों को मिला है कि नहीं मिला है आप अपनी simply income tax department के portal पे ज नहीं मिलेगा या फिर मिल चुका है इस तरह की videos के लिए जरूर हमें follow करना क्योंकि हम आप लोगों के लिए इस तरह की latest videos और important awareness videos बनाते रहते हैं जिससे कि आप लोग fraud होने से बच पाओ इस वीडियो को like करो जिससे कि इस वीडियो की reach थोड़ी बढ़े और इस वीडियो लोग आप शेयर करके दूसरों की help भी कर सकते हैं हम लोग next order मिलते हैं आप लोग का दिन सोब हो जैहिन